वल्कम बैक यूएम्बी नीज देख रहे हैं चली जानते कैसा रहेगा 20 मार्च को पुरदेश के मौसम का हाल आपको बता दे मौसम के बदले तेवर गर्मी ने बरपाया कहर इन रज्जों में भारी बारिश लू चलने की सभावना देश में हीट वेव की शुरुआत हो चु तो इसमें रभी की फसल के उपच पर बुरा असर पड़ सकता है अगले 24 घंटों के दोरान अंडमा निकुबार द्वीब समू पर हलकी से मध्यम बारिश के साथ भारी से बदभारी बारिश की चितावनी दी गई है एक के दोस्तानों पर आत्याधिक भारी बारिश की चित केरल और दक्षुन करनाटक में हलकी से मध्यम बारिश और गरज के साथ छीटे पड़ सकते हैं तमिलनाडू में हलकी बारिश संभव है और तेलंगाना आंडर प्रदेश की साथ साथ हिमाचल प्रदेश और पूर्वी असर में भी हलकी बारिश हो सकती है चक्रवाती चक्रवात असानी बंगाल की खाड़ी के ऊपर बन रहा है अंडमार और निकोबार दीबसमू का प्रसाशन अलर्ट मोड पर आ गया है आप दा प्रबंधन तंत्र को हाई अलर्ट पर है उपर आज्युपाल से सभी स्कूल और कॉलोजों में 19 और 21 मार्च को अवकाश घोश पर पहुंचेगा और अब चले यूपी के मौसम की और उत्तर प्रदेश के मौसम लगतार सुश्क होता जा रहा है भारती मौसम विग्यान विभाग के रुसार इस सब्तार तक गर्मी और तीज हो जाएगी वही तापमान में तीन डिग्री सेलस से अधिक की बढ़तरी दर रहेगा आएमडी के अनुसार नर्मदापुरम, हर्गोन, उज्जयन, रतलाम और धार जिले में अधिक्तमता 5-43 डिग्री सेलसेस दर्ज किया गया नापपूर स्थित केंद्री मौसम विग्यान केंद्री के अनुसार पश्चम मध्यपरदेश में शनिवार रविवार को लू चलने की संभावना है, मौसम में भाग के रुसार, रजिस्थान से मध्यपरदेश की और चलने वाली सुष्क और पचुआ हवाओं का प्रकोब, शनिवार को थोड़ा कम और रविवार को जादा होने की उमीद है, जिससे राज्य के पश्चमी हिस्तों में तापमान म रजिस्थान के आने कि लाके लू की चपेट में है, जहां बीते 24 घंटों में दिन का सबसे अधिक तापमान आसवाणा वा बाड मेर में 43.4 डिगरी सेलसे दर्श किया गया, मौसम में भागने शनिवार को भी राजिके बासवाणा, जित्तोंकर, डूंगरपुर, परताप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, हम आपको हर रोज तज अपडेट से रूबरू कराते रहेंगे, देखते रहें, यो एमबी निउस